नमस्कार, स्वागत है आपका NewzWorldIndia में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह।
और मैं हूं आपके साथ काविंद्र चौहान। 6 जनवरी 2021 बुधवार का दिन अमेरिका के इतिहास के लिए काला दिन रहा। इस दिन वहां कुछ उपद्रवियों ने हिंसा की और पूरे संसद परिसर में हंगामा खड़ा कर दिया। इस पूरे घटनाक्रम से 5 लोगों की मौत हो गई और 60 से ज़्यादा लोग घायल बता जा रहे, जा रहे हैं। इस पे भारती ये बताइए, ये जो हुई है वहां पर घटना, इस पे भागीदार किसको माना जाएगा? ये जो पाप हुआ है इसका भागीदार आप किसको समझती हैं?
देखिए काविंद्र जी, जग जाहिर है कि इसका भागीदार कौन है, और अगर साफ तौर पर कहा जाए तो उस देश के पूर्व राष्ट्रपति, 45वें राष्ट्रपति, वो अपने आप में एक अपने आप में जो एक, एक एग्जाम्पल सेट थे वहां की बिज-, बिजनेस इंडस्ट्री के लिए वो, और साथ ही आपको बता दें कि किस तरीके से उन्होंने एक भाषण दिया और उस भाषण के बाद करीब हजार से ज्यादा का हुजूम वहां की संसद के ऊपर एक तरीके से उन्होंने हमला कर दिया। बहुत निंदनीय और बहुत ही शर्मनाक था वो अपने आप में।
जी बिल्कुल, जो इस समय राष्ट्रपति हैं Donald Trump और दूसरी तरफ हैं प्रेसिडेंशियल इलेक्ट JoeBiden. यहाँ पर सत्ता का परिवर्तन हुआ है, यहाँ पर सत्ता का जो ट्रांसफ़र है उसको लेकर गहमा-गहमी बनी हुई है। Trump ने हालांकि आज आकर हन-, हाँ, Trump ने बयान दिया, Donald Trump ने कहा कि वो बहुत शांतिप्रिय ढंग से सत्ता को ट्रांसफ़र करने वाले हैं, वो किसी भी प्रकार की राजनीति में आगे नहीं जाना चाहते। साथ ही उन्होंने ये भी जानकारी दी कि इसमें जो भी लोग जिन्होंने भी वहाँ पर हिंसा की है वो उस हिंसा की खिलाफत करते हैं। लेकिन एक बात जो भारतीय समझने वाली है कि अमेरिका को जो टॉर्च बियरर कहा जाता है डेमोक्रेसी का, वहाँ पर 194 कंट्रीज़ हैं जो उनको देखती हैं, जो उनसे सीख लेती हैं।
बिल्कुल जी।
लेकिन अगर इतनी बड़ी, इतनी पुरानी डेमोक्रेसी जो है जिस कंट्री की, वहाँ पर इस तरह की घटना होना बाकी देशों को क्या सीख देगा?
देखिए, क्या सीख देगा उस पर हम जरूर आएंगे, लेकिन जहां तक आपने बात की हिस्ट्री की और एक तरीके से मिसाल है वो देश, तो ऐसे में, अ, ये जानना हमारे दर्शकों के लिए भी बहुत जरूरी है कि जो वहां के जो पहले प्रेसिडेंट थे जॉर्ज वॉशिंगटन, वो एक ऐसे राष्ट्रपति थे, उन्होंने अपने आप में एक मिसाल कायम की। उन्होंने दो कार्यकाल के बाद अपने आप बिना किसी, बिना किसी विवाद के, बिना किसी झगड़े के, बिना किसी परेशानी के अपनी जो कार्यभार है, अपनी जो सत्ता है वो सौंप दी। और उन्होंने उस पर कहा कि दो कार्यकाल बहुत होते हैं। और उसके बाद उन्होंने जब उनके ऊपर कमेंट्स होने लगे, जब उनसे कहा गया कि अब आप क्या करेंगे, अब क्या होगा आपका, तब साफ तौर पर यह बात सामने आई कि अब मैं जाकर किसानी करूंगा। वो एक वक्त था और अब का एक वक्त है जब राष्ट्रपति इस तरीके से भाषण देते हैं और उसके बाद इतनी भारी संख्या में लोग जो हैं वो र-, संसद पर हमला करते हैं। और संसद पर सिर्फ हमला नहीं करते, एक वायरल तस्वीर भी हो रही है जिसमें एक दंगाई जो है वो एक ऐसे पद पर बैठा है जो कि बहुत ही सम्मानित पद माना जाता है संसद का, यानी स्पीकर की कुर्सी पर वो बैठा हुआ है और आराम से बैठा है, कोई परेशानी नहीं है उसे। और वो जो हमला किया गया और वो जो तस्वीर वायरल हुई वो सिर्फ पांच मिनट पहले की थी जब वो उस वक्त उस, उस सीट पर बैठा हुआ था। बहुत ही अहम पद, अहम जगह का, और संसद जो कि अपने आप में, जैसा आपने बताया कि एक एग्जाम्पल सेट करती है वहां की संसद, पूरे देश के लिए अपने आप में बहुत, अ, बड़ा खतरे वाला जो है वो, खतरे की घंटी जो है वो अपने आप में दिखती है।
जी बिल्कुल, इस घटना के बाद से बाकी जितने भी तमाम देश हैं जहां पर डेमोक्रेसी का loktantra है, जहां पर उन देशों ने इस घटना की मुखालफत की है। साथ ही आपको बता दूं कि इसके पीछे एक और फैक्ट भी है जो हमारे दर्शकों को जानना बहुत ज़रूरी है कि पिछली बार जब हिलेरी क्लिंटन सामने थी और Donald Trump एक बड़ी जीत के साथ सामने आए थे, उस वक्त भी 15 से 20 हज़ार समर्थकों ने, हिलेरी क्लिंटन के जो समर्थक थे उन्होंने भी हंगामा किया था, उन्होंने भी ऐसा ही कुछ करने की कोशिश की थी। लेकिन जो अभी घटना घटी है, इतना बड़ा, आज तक अमेरिकी इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि संसद परिसर के अंदर लोग घुस चुके हों और संसद परिसर के अंदर जाकर स्पीकर की कुर्सी पर बैठ जाएं, वहां पर हिंसा करें, लोगों को मारे पीटे।
बिल्कुल
और साथ ही वहां पर जो लोग मौजूद हैं, कई लोगों की इस तरीके की बयान भी सामने आए हैं, वो लोग बता रहे हैं कि वहां पर जो लोग पहुंचे थे वो चिल्ला रहे थे कि डेमोक्रेट्स को ढूंढो, डेमोक्रेट्स को ढूंढो। तो इस तरीके से अगर हिंसा होती है, इस तरीके से अगर सत्ता का ट्रांसफर जो है, जो एक चुनाव जीतता है, एक loktantra है, वहां पर एक व्यक्ति चुनाव जीतता है, लेकिन जो पुराना व्यक्ति है, जो पहले से सत्ता पर काबिज है, वो अगर अपनी हट पर आ जाता है, वो इस तरीके के हथकंडे अपनाने लगता है, इस तरीके के बयान देता है जिससे उसके समर्थक जो हैं वो बौखला उठते हैं, इसको मैं बौखलाहट ही बोलूंगा, बौखला उठते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये एक loktantra के लिए बहुत शर्मनाक है, इससे ज़्यादा शर्मनाक मेरे ख्याल से भारतीय नहीं हो सकता कुछ भी।
बिल्कुल बिल्कुल
अगर अमेरिका सीख सकता है, अमेरिका जो अपने आप को सुपर पावर मानता है, जो अभी तक सबसे पुराना डेमोक्रेटिक जो कंट्री है, वो अगर कुछ सीख सकता है तो भारत जो कि सबसे बड़ा loktantra है उससे ज़रूर सीखना चाहिए। हमारे देश में इस तरह की घटना, अगर इमरजेंसी की बात ना करें तो आज तक ऐसी कोई भी घटना हमारे देश में कभी भी नहीं घटी है। सत्ता होती है, बदल जाते हैं, लेकिन बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पर शपथ ली जाती है और बहुत अच्छे ढंग से सत्ता का ट्रांसफर किया जाता है। लेकिन अमेरिका में जो घटना हुई है, इस पर इतिहास के बारे में भी आपने हमारे दर्शकों को जानकारी दी। एक चीज़ और रहती है कि एफबीआई अब इस मामले की छानबीन करेगी, ऐसा सुनने में आ रहा है। आपको क्या लगता है कि इस छानबीन से क्या निकलकर सामने आएगा, इस छानबीन के बाद किस तरीके की जो चीज़ें हैं उनमें कुछ बदलाव होगा, और बाकी वहां पर जो कुछ भी चल रहा है इसमें कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं या गिरफ्तारियां होंगी, या अभी तक किस पर नज़र है, किसको अभी तक वहां पर एलिज्ड माना जा रहा है?
बिल्कुल कावेंद्र, एफबीआई अगर अब वहां की पूरी जांच पड़ताल करेगी और जिस तरीके से ये पूरा हंगामा हुआ है, पूरे इतने तमाम एक हुजूम जो है वो संसद के ऊपर आक्रमण कर देता है और उसके बाद इस तरीके का रिजल्ट देखने को मिलता है कि इतने लोगों की मौत हो जाती है, लोग घायल हो जाते हैं, तो ज़रूर एफबीआई का उसमें एंटर करना बनता है। और ऐसे में अब क्योंकि एफबीआई इसकी जांच करेगी तो ज़रूर कुछ ना कुछ जो अहम चीज़ें हैं वो निकल कर आएंगी। लेकिन साफ तौर पर जैसा देखा जा देखा गया है कि Donald Trump खुद इसमें जो है वो कसूरवार ठहराए जा रहे हैं, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा एफबीआई के लिए कसूरवारों को निकालना। लेकिन अब ज़रूरत है कि हम ये देखें कि क्या कुछ जानकारी जो है वो निकाल कर निकाल कर देते हैं।
जी बिल्कुल, पूरे घटनाक्रम के बाद भारती एक बात बता दूं, पूरे घटनाक्रम के बाद Donald Trump president of America ने यू टर्न लिया है। पूरी तरीके से यू टर्न लेते हुए उन्होंने बयान दिया। घटना के बाद उन्होंने कहा है कि जो सत्ता का जो ट्रांसफ़र है, जो ट्रांजिशन ऑफ पावर है, वो बहुत ही शांतिप्रिय ढंग से किया जाएगा।
जी।
और 20 जनवरी को जब सत्ता का ट्रांजिशन होना है तो उन्होंने कहा है कि वो 20 जनवरी को बड़े ही आराम से और बड़े ही शांतिप्रिय ढंग से इस चीज़ को करेंगे और इस चीज़ में अपना कॉपरेशन देंगे। लेकिन जो चीज़ सबसे समझने वाली बात है, अगर हिंदी में कहावत भी है कि सब कुछ लुटा कर अगर होश में आए तो फिर क्या होश में आए।
बिल्कुल।
तो अगर इतनी बड़ी घटना हो जाती है, एक काला दिन जिसका जो धब्बा है वो हमेशा के लिए Donald Trump पर लग चुका है, कि इन प्रेसिडेंट के राज में जब सत्ता का ट्रांजिशन की बात आई थी तो इस तरीके से संसद परिसर के अंदर जाकर कुछ उपद्रवी ये घटनाएं घटते हैं, स्पीकर की कुर्सी पर जाकर लोग बैठ जाते हैं, डंडे हैं उनके पास, कई लोगों के पास बड़े हथियार भी देखने को मिले हैं।
जी जी।
इसके साथ ही वहां पर पुलिस आंसू गैस के गोले छोड़ने पड़े, पुलिस को वहां पर बल प्रयोग करना पड़ा, पुलिस को वहां पर पूरी एक तरीके से सिक्योरिटी को इतना मजबूत कर दिया गया। जो देश अपने आप को सबसे सुपर पावर मानता है, वहां के संसद भवन में जो पावर का एक तरीके से उसको वो कहा जाता है, सेंटर ऑफ पावर कहा जाता है, वहां पर वहीं के लोग घुसकर अगर इस तरीके की घटना कर सकते हैं तो बाकी देशों से भी इस पर गलत मैसेज जरूर जाता है कि loktantra 194 कंट्रीज जो है उनको देखती हैं। भारत में भी loktantra है, भारत में भी कांग्रेस हुई, बीजेपी हुई, इनके करोड़ों समर्थक हैं, लेकिन अगर मान लीजिए चुनाव होते हैं, चुनाव के बाद अगर सत्ता बदलती है, चुनाव में कोई दूसरी पार्टी जीत कर आती है, अगर पहली पार्टी के समर्थक ये कहने लगे कि हम इस चीज़ को नहीं मानते तो ये देश कैसे चलेंगे?
जी। हम्म।
फिर तो ये डिक्टेटरशिप की तरह चलते हैं।
बिल्कुल, और ये जिस तरीके से आपने बताया कि ऐसा ऐसा होना अपने आप में निंदनीय है।
बिल्कुल
हमारे देश में भी अगर कुछ ऐसा होता है, अगर हमारे देश में भी सत्ता बदलती है, तो हो सकता है कुछ वक्त के लिए ये सवाल ज़रूर उठाए जाएं कि ईवीएम में कुछ धांधलेबाजी की गई है या तमाम तरीके की सवाल जो है वो हर बार उठाए जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप संसद पर अटैक कर दें, आपके समर्थक मिलकर संसद पर अटैक कर दें, वहाँ के लोगों के, वहाँ के जो नेता हैं उनको परेशान करें, वहाँ की जो मेन कुर्सी है स्पीकर की उस पर जाके बैठ जाएं, तो ये बहुत निंदनीय है। और एक ऐसे देश से ऐसी खबर आना जिस देश को सब फॉलो करते हैं, बहुत ही दुखद है। और जैसे कि इस देश ने अपने ही राष्ट्रपति के इस हरकत का खामियाजा भुगता है, तो ये बहुत ही निंदनीय है। और अब इसमें एक तो एक बात और जो है वो सामने देखने वाली है कि अब यूएस को किसी टेरर ग्रुप की जरूरत नहीं है, डरने के लिए किसी भी टेरर ग्रुप की जरूरत नहीं है उन्हें, क्योंकि उनके खुद के देश में ऐसे लोग बैठे हैं जो अपने ही देश की अपने ही देश की परेशानियां बढ़ाने के लिए काफी हद तक सक्षम हैं।
जी बिल्कुल। और एक बात और जानकारी दे दूं, एक फैक्ट है, खबर आ रही है कि Trump अपने मंत्रियों से अंदर खाने बात भी कर रहे हैं, उन पर जो भी किसी भी तरह के जो मुकदमे हैं वो उस पर माफ़ी, जब तक वो अभी, क्योंकि अभी वो 20 जनवरी तक सत्ता में है, तो 20 जनवरी से पहले पहले वो तमाम उन मामलों में अपने आप को माफ़ी खुद ही देने की बात भी कर रहे हैं। हालांकि इस पर अभी कोई ऑफिशियल पुष्टि नहीं हुई है। साथ ही आपको बता दूं कि इसके बाद स्पीकर ने वहां पर वो मंच में आई, स्पीकर ने वहां पर कहा है कि अगर Donald Trump इसी तरह की रखते हैं तो उन्होंने कहा है कि 25वें संशोधन का इस्तेमाल करते हुए उनको उपराष्ट्रपति से कहकर उनको हटाया भी जा सकता है। और ये तब हो रहा है जब 20 तारीख को सत्ता का ट्रांजिशन होना है, उससे पहले उनको हटाने की तैयारी भी चल रही है, बातचीत भी चल रही है। और इसके साथ ही स्पीकर ने एक बहुत ही अलग लहजे में एक बात कही कि अगर उपराष्ट्रपति इस तरीके से काम नहीं करते हैं, उनको नहीं हटाते हैं 25वें संशोधन का इस्तेमाल करते हुए, तो इसके बाद वो बाकी जो वहाँ पर जो बाकी जो मिनिस्टर्स हैं उनके साथ वहाँ पर इंपीचमेंट भी ला सकते हैं, महाभियोग की भी वहाँ पर तैयारी चल रही है।
लेकिन इसको इस नज़र से क्यों ना देखा जाए भारती कि अगर इस तरीके की बातें जो स्पीकर कह रहा है, इस तरीके की बातें हो रही हैं कि इम्पीचमेंट भी हो सकता है, तो Donald Trump ने कहीं ना कहीं ये ना सोचा हो कि सत्ता से महज दस दिन पहले उनको बेइज्जत करके हटाया जाए, इससे बेहतर है कि वो खुद ही अच्छे ढंग से हट जाए।
जी, हो सकता है तभी ये बहुत बड़ा उनका बयान जो है वो आया है कि वो शांतिपूर्ण तरीके से पूरी प्रक्रिया जो है वो देखना चाहते हैं, करना चाहते हैं, लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से अपने आप में सवाल सवालों के घेरे में है अगर हम देखें तो, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने ये पूरा पूरी चीज़ उठाई, जिस तरीके से उन्होंने भाषण दिया, भड़काया लोगों को, ट्विटर पर अलग-अलग ट्वीट्स किए और उसके बाद इतनी परेशानी जो है वो लोगों को झेलने को मिली कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने खुद उनको ब्लॉक कर दिया एक समय के लिए, और साथ ही चेतावनी भी दी कि अगर आप ऐसा करते हैं दोबारा तो आपको परमानेंटली ब्लॉक कर दिया जाएगा। तो अब अगर आप बयान दे भी देते हैं कि आप शांतिपूर्ण तरीके से सब चीजें करना चाहते हैं, तो ऐसे में अब आपकी जो इज्जत पहले ही आप उछाल चुके हैं उसके ऊपर दाग तो पहले से लग चुका है। मुझे लगता है कि अगर आप अब ऐसा बयान दे भी देते हैं तो भी उससे कुछ खासा फर्क पड़ने वाला नहीं, क्योंकि इतिहास के पन्नों में ये दिन तो दर्ज हो गया, अब इतिहास के पन्नों से इस, इस दिन को तो आप निकाल नहीं पाएंगे।
जी बिल्कुल, भीड़ तंत्र का सहारा लेकर loktantra बचा चलाए रखना किसी भी देश के लिए मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। भारतीय एक और चीज़, जैसे कि अमेरिका में जो अभी ये जो हुआ है, वॉशिंगटन में जो भी घटना हुई है, वहाँ पर आपने भी ट्विटर का ही इस्तेमाल किया, आपने बताया कि सोशल मीडिया पर भी तमाम तरीके की वीडियोज़ आ रही हैं, फोटोज़ आ रही हैं, तो उसमें एक और चीज़ देखने वाली है कि इंडियन फ्लैग का भी बताया जा रहा है कि वहाँ पर इंडियन फ्लैग भी देखने को मिला है।
जी। जी। हम्म।
ऐसे में अगर इंडियन फ्लैग देखने को मिला है तो वहाँ पर क्या जो इंडियन कम्युनिटी है, जो वहाँ के इंडिया के जो मूल निवासी लोग हैं, जो वहाँ पर रहते हैं, एनआरआईज हैं, वो किस चीज़ का समर्थन कर रहे हैं, वो Trump का समर्थन कर रहे हैं, इस चीज़ को कैसे देखा जाएगा?
बिल्कुल काविंद, ऐसी ज़रूर जानकारी आ रही है, लेकिन क्योंकि इसकी पुष्टि होनी अभी बाकी है और जैसा आपने पहले भी बोला कि एफबीआई अब इसकी जांच कर रही है, तो ऐसे में ये अहम हो जाएगा कि क्या कुछ हिंदुस्तानी लोग भी जो वहां पर रह रहे हैं उन लोगों के नाम भी आते हैं सामने। हालांकि अब अगर हम पूरी तरीके से इस पूरे मुद्दे को देखें तो जिस तरीके से रिपब्लिकन जो पूरी पार्टी है, इस पूरी पार्टी और साथ ही Donald Trump के जो बेटे हैं छोटे, उन्होंने साफ तौर पर यह कह दिया कि अगर रिपब्लिकन्स जो इनके अगेंस्ट जा रहे हैं उनके अगेंस्ट भी वो तमाम चीजें करेंगे तो अपने आप में निंदनीय है। अगर इंडियंस भी वहां पर कुछ इस तरीके की हरकतें इंडियंस की भी निकल कर आती हैं तो मुझे लगता है कि वो भी उतने ही जिम्मेदार होंगे इस पूरे मसले में।
जी बिल्कुल, लगातार आ रही जानकारियों के बीच एक चीज़ जो सबसे डराने वाली है वो ये है कि वो जो घटना हुई है उस पर तमाम लोग इस तरह की टिप्पणी भी कर रहे हैं कि वहाँ पर वाइट सुप्रीमिस्ट जो लोग हैं, जो इस तरह की सोच रखते हैं, वो लोग वहाँ पर मौजूद थे। जो लोग वाइट सुप्रीमेसी, अभी बहुत ज़्यादा आपने देखा था कि वहाँ पर ये अगर हिंदी भाषा में बात करूँ तो गोरे और काले का जो जिक्र हुआ था, वाइट और ब्लैक का वहाँ पर बहुत ज़्यादा चलता है। तो वहाँ पर जो वाइट सुप्रीमेसी वाले जो लोग हैं, जो लोग सोचते हैं कि वो लोग वहाँ पर सुपीरियर है, तो बताया गया है कि वो जो पूरी घटना हुई है वहाँ पर ये लोग मेजोरिटी में मौजूद थे। मेजोरिटी का जिक्र ना करते हुए अगर ये कहूँ कि वही लोग मौजूद थे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो अगर इस तरीके की घटनाएं भी होती हैं कि एक पार्टी के लोग जो कि वाइट सुप्रीमेसी एक सोच रखते हैं, एक विचारधारा रखते हैं, वो इस तरीके की बड़ी घटना को बिना किसी डर के, बिना किसी कानून के भय से अगर अंजाम दे सकते हैं, तो इसको सबसे पुराना loktantra जिस कंट्री को माना जाता है, जिस कंट्री को सुपर पावर माना जाता है, वहाँ के लिए बहुत शर्मनाक घटना है। और इस तरह की आगे घटना ना हो, ये हमारा और आपका मानना है कि इस तरह की घटना बिल्कुल भी ना हो, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने इसको बिल्कुल कंडेम किया है।
बिल्कुल।
तमाम देश जो हैं, इन सभी देशों ने इस घटना को कंडेम किया है और स्मूथ पावर ऑफ ट्रांजिशन की बात की है। सभी ने कहा है कि Trump को बहुत ही आराम से और बहुत ही शांतिप्रिय ढंग से पावर का ट्रांजिशन कर देना चाहिए, मतलब JoeBiden को अपनी कुर्सी सौंप देनी चाहिए। और यही हमारा देश और तमाम बाकी देश भी ऐसा ही सोचते हैं।
बिल्कुल काविन जी, जिस तरीके से ये पूरा मामला हुआ है, ऐसे में अलग अलग देश के अलग अलग जो अध्यक्ष हैं, प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं, उन सब ने इसकी इस इस पूरे घटना की जो है वो निंदा ज़रूर की है। और साथ ही अब अहम बात ये हो जाती है कि क्या उनके निंदा करने के बाद Donald Trump जो है वो उन्होंने ये अपनी बात रखी कि अब शांतिपूर्ण तरीके से ये तमाम चीज़ें वो देखना चाहते हैं, लेकिन वो एक अलग बात हो जाएगी। और अब क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने कह दिया है तो अब ज़रूरी ये हो जाएगा कि हम देखें कि क्या वो अपनी बात पर टिके रहते हैं या नहीं।
जी बिल्कुल, तमाम देशों से आ रहा है दबाव इसका एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है। उनके खुद के देश के लोग भी उन पर इस तरीके के आरोप लगा रहे हैं कि Donald Trump ने एक देश को एक काला दिन जो दिखाया है वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। भारती।
जी, तो फिलहाल इस बातचीत में इतना ही। जुड़े रहिए NewzWorldIndia के साथ। अगर आपको हमारी ये बातचीत पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।